दोर्याचिल आभी दहाँ सेंटिमीटर ने कमी केला नंतर फ्रिक्वेंसी ऑफ उसलेशन मधे काय फरक होना रहे त्याद सा आप लेला चार्ट बगाई सा आए और ये तो सम्रूल देखिर गहाई सा आए टेक अ स्ट्रॉंग थ्रेड अप सफिशेंट लेंथ ताई अ वुड़न और मेटल बॉप तो वन अफ इस एंड तो मेक अ पेंडुलम मेंजर गए ओ तो पेंडुलिख दो में थे मेंगब और अटिमेट बॉपल przy भए प मेंजर करूं रिक्वायड फोर 20 असिलेशन्स, वीश दोलन पुर्णा होने साथी किती वेल लागतो तैची नोंद घहिश्या है, रिपीट धिस प्रोसेजर 4 तो 5 ताइम्स, डिक्रेजिंग दी लेंथ अब दे पेंडूलम बाई 10 सेंटिमीटर एवरी टाइम, प्रत्यक वेली 10 सेंटिमीटर दोर्याची लांबी कमी करूण, आपले ला या दोलन चा वेल रेकॉर्ड कराईचा, नोंद कराईचा है, रेकॉर योर अब्जर्वेशन्स, इन दो फॉलोईंग टेबल, ध्वनीचा लाहान मोठे पना सांगना साथी, ध्वनीची टीव रता वर ध्वनीची पातली या दोन सोजन्या वापनले जाता, ध्वनीची पातली मंजे आपले काना ना जानवनारी ध्वनीची टीव रता होए, नाउव वी सी ताइपस ओप सांड, फर्स इस दो अडिबल सांड, The sound which is audible to human beings is audible sound. The frequency of hertz is between 20 hertz to 20,000 hertz. Second is the infrasonic sound. The frequency less than 20 hertz is infrasonic sound. Sounds with a frequency less than 20 hertz are produced by some animals, namely veils, sinucerous, elephants. And third is the ultrasonic sound. A sound with a frequency more than 20,000 hertz is called as ultrasonic sound. Human beings cannot hear such sounds. Some of the animals, like dogs, can hear the ultrasonic sounds. Now we see uses of the ultrasonic sound. To clean delicate ornaments and tiny parts of a watch. To observe internal organs of the body. To detect the tumours in the brain. To kill certain microbes and insects. To kill certain microbes and insects.